जय माता रानी भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। भक्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि यदि हम घर पर माता रानी की स्थापना नहीं करते हैं तो हम अपनी नवरात्रि की पूजा कैसे कर पाएंगे। तो उसकी बहुत ही सरल विधि बता रही हूँ। यदि आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, वहाँ पर माता शेरावाली या दुर्गा माता विराजमान रहती हैं, आप वहाँ जाकर के भी इस पूजन को कर सकते हैं। तो वो विधि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए भक्तों, नवरात्रि जो है हिंदू धर्म के लोगों के लिए नवरात्रि का त्यौहार बेहद खास होता है। इस दौरान नौ दिनों तक माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की विधि विधान से पूजा की जाती है। तो पूजा कैसे की जाती है वो दिखाने वाली। तो देखिए हम मंदिर आए हैं। मंदिर में देखिए ज्वारे पहले दिन ही बो दिए थे, कलश की स्थापना भी कर दी थी। उसके बाद में हम यहाँ पर जो है माता रानी है मंदिर में विराजमान, तो हम यहाँ पर सबसे पहले जल से जो है शुद्धिकरण करेंगे, पवित्रीकरण करेंगे। और जो ज्वारे बोए हैं ना, उसमें आप थोड़ा सा जल सींच सींच देना। तो इस तरह से हमने जल सींच दिया है और यहाँ पर इत्र लगा करके वस्त्र रूपी कलावा यहाँ पर समर्पित कर देंगे। तो देखिए भक्तों, जो ये फूलों की माला है मैंने यहाँ पर नहीं उतारी है क्योंकि ये पंडित जी खुद ही जो है चेंज कर देते हैं। बस हमें यहाँ पर पूजा करनी होती है। माता को हम यहाँ पर रोली से और ऑरेंज सिंदूर से आप सिंदूर का टीका लगा दीजिएगा तीन बार या फिर पाँच या सात बार। तो इस तरह से हमें माता की पूजा करनी है। शिवालय में जा कर के या किसी भी दुर्गा मंदिर में जा कर के पूजन कर सकते हैं जो भक्त घर में माता रानी की स्थापना नहीं कर पाए हैं। और जो लोग कंच का जो है कंजक पूजन करना चाहते हैं, कन्या पूजन करना चाहते हैं, वो इस तरह से माता रानी का मंदिर में पूजन कर ले और घर जा कर के फिर कन्या पूजन कर सकते हैं। और देखिए भक्तों, हम यहाँ पर अक्षत अर्पित कर देंगे। तो देखिए नवरात्रि माँ दुर्गा की उपासना का सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। इस दौरान लोग अपने घरों में माँ दुर्गा के विभिन्न स्वरूपों की विधि विधान से पूजा करते हैं। कहते हैं जो भक्त नवरात्रि में सच्चे मन से माँ की पूजा करते हैं उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस पावन पर्व में दुर्गा सप्तशती का पाठ करने का भी विशेष महत्व होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने धूप दीप जला ली है। धूप हम दिखा देंगे क्योंकि जो सुगंधी होती है ना, सभी देवी देवताओं को अति प्रिय होती है। तो धूप आप जरूर से जलाएं, इससे वातावरण भी सुगंधित होता है। जो हमने ज्वारे बोए हैं उनकी भी हम पूजा करेंगे। वरुण कलश देव का भी हम पूजन करेंगे। जो धरती पर जो सबसे पहला अन्न आया था वो था ज्वारे। तो ये शाकुंभरी माता का भी हम साथ में ही पूजन करेंगे। माता रानी को हम यहाँ पर फूल समर्पित कर देंगे। यदि आपको गुड़हल का फूल मिल जाता है तो वो भी आप अर्पित कर सकते हैं, नहीं तो जो भी आपके पास फूल हो वो आप समर्पित कर सकते हैं। तो देखिए, नवरात्रि के पहले दिन की पूजा थोड़ी सी अलग होती है। इस दिन माता की पूजा से पहले घट स्थापना की जाती है। पर मैं ये आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि कई लोग घर पर घट स्थापना नहीं करते हैं, माता रानी की स्थापना नहीं करते हैं। तो कमेंट में बार बार ये आ रहा था, दीदी हम पूजा करें तो कैसे करें, हमें कन्या पूजन भी करना है, हमने व्रत नहीं रखा है, ना ही माता की स्थापना करी है, तो कैसे करेंगे? तो ये सिंपल साधारण सी पूजा मैं आपको करके दिखा रही हूँ। तो देखिए, हमने यहाँ पर केले के पत्ते पर बताशा और लौंग साबुत फूल का जोड़ा अर्पित किया है, ऋतु फल समर्पित कर देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पर धूप दीप दिखा देंगे। तो देखिए, मैं यहाँ पर माता रानी को चुनरी नहीं चढ़ा पा रही हूँ क्योंकि ये जो है चुनरी चढ़ाने की व्यवस्था नहीं है, तो हमने नहीं चढ़ाई है, बस रूपी कलावा ही अर्पित किया है। उसके बाद में यहाँ पर हम छोटी सी अग्यारी कर देंगे, कपूर जला करके उसमें थोड़ा सा लौंग का जोड़ा और जो भोग प्रसाद आपने चढ़ाया है उसमें से थोड़ा सा भोग अर्पित कर देंगे। ये जो है सूक्ष्म रूप से ये भोग समर्पित हो जाता है और इसी से हम लौंग कपूर से माता की आरती कर लेंगे। तो आप आरती करते समय ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमस्तुते, इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, या फिर ओम दुम दुर्गाए नमो नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। यदि कोई मंत्र नहीं आता है तो जय माता दी जय माता दी बोलते हुए मंत्र आरती उतार लेंगे। आरती को हम यहाँ पर शीतल कर देंगे और क्षमा प्रार्थना मांग लेंगे। थोड़ा सा जल लेकर के हम सभी चीजों को मिनस देंगे। मिनसने से जो भोग प्रसाद होता है माता रानी सहज स्वीकार कर लेती हैं और उनसे क्षमा प्रार्थना जरूर से मांग लीजिएगा। तो देखिए भक्तों, आपके पास यदि समय है तो मंदिर में ही बैठ करके दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं और इसके बाद में नवरात्रि की कथा भी सुन सकते हैं। फिर माता रानी की आरती कर सकते हैं। और देखिए, हमने यहाँ पर जो जल लिया था, जल से हम यहाँ पर छींटा लगा देंगे, यानी जल पिला देंगे। और इस तरह से जो है हमारी जो पूजा संपूर्ण हो जाती है। और जब हम पूजा कर लेते हैं ना, थोड़ा सा जल अपने आसन के नीचे डाल करके मस्तक पर आप तीन बार लगा लीजिएगा, इससे जो हमारे पूजा का संपूर्ण लाभ हमें प्राप्त होता है। तो ये मैंने बहुत ही सिंपल साधारण सी पूजा विधि नवरात्रों की करके दिखाई है। यदि आपको यह विधि अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो जरूर से कीजिएगा हमसे जुड़े रहने के लिए, और ऐसी तमाम जानकारियां आपको मिलती रहेंगी। तो इस तरह से हमारी जो है पूजा हो जाती है। और नवरात्रि के दिन में घर में लहसुन प्याज का प्रयोग ना करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें, सात्विकता बनाए रहें, पर निंदा चुगली ना करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट में जय माता।